मैं अपने खिलाफ बातें अक्सर खामोशी से सुनता हूँ, जवाब देने का काम मैंने वक्त को दे रखा है। तभी तक पूछे जाओगे जब तक काम आओगे, क्योंकि चिरागों के जलते ही तीलियां बुझा दी जाती है। दुनिया में अपना कोई नहीं है, बेटा बहू की अमानत है, बेटी दामात की अमानत है, शरीर, शमशान की अमानत है, जिंदगी मौत की अमानत है। जिन्दगी बहुत लंबी है, अपना दिल हर बात पर छोटा मत किया करो वक्त और पैसा इनसान के पास कितना भी हो, कम ही लगता है दुनिया की सबसे बहतर दवा जिम्मेदारी है, एक बार लेके तो देखिए, जिन्दगी भर ठकने नहीं देगी इज़त किसी इनसान की नहीं होती, जरूरत की होती है, जरूरत खत्म, इज़त खत्म खुशी और प्यार को ढूंड़ना नहीं चाहिए, ये हमें ढूंड़े, यही बहतर है जिन्दगी कोई फिल्म नहीं है, यहां सब कुछ कभी भी ठीक नहीं होता पैसा कमाने के लिए इतना वक्त खर्च ना करो, कि पैसे खर्च करने के लिए जिन्दगी में वक्त ही न बचे जिस दिन आपने खुल करके अपनी जिन्दगी जी ली, बस वही त्योहार है, बाकि सब कैलेंडर की डेट्स है किसी की बुराई तलाश करने वाले इंसान की मिसाल उस मक्खी की तरह है, जो सारे खूबसूरत जिस्म को छोड़कर केवल जख्म पर ही बैठती है ठोकर इसलिए नहीं लगती कि इंसान गिर जाए, ठोकर इसलिए लगती है कि इंसान संभल जाए ज्यादा सीधा साधा होना भी अच्छा नहीं है, सीधे पेड़ पहले काट लिए जाते हैं और टेड़े मेड़े बच जाते हैं कुछ लोग तो आपसे सिर्फ इसलिए नफरत करते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग आपसे प्यार करते हैं संसार में केवल मनुष्य ही एक मात्र प्राणी है, जिसका जहर और मिठास उसके दांतों में नहीं, बातों में है संघर्ष के समय कोई नस्दीक नहीं आता और सफलता के बाद किसी को आमंत्रित नहीं करना पड़ता लोग आपके बारे में अच्छा सुनने पर शक करते हैं और बुरा सुनने पर तुरंट यकीन कर लेते हैं गुसा भी एक माचिस की तरह है, ये दूसरों को बरबाद करने से पहले खुद को बरबाद करता है जब गलती अपनी हो तो हमसे बड़ा कोई वकील नहीं, जब गलती दूसरों की हो तो हमसे बड़ा कोई जज नहीं पहले आयू में बड़े का सम्मान होता था, अब आय में बड़े का सम्मान होता है जिन्दगी जब मुश्किल वक्त में नाच नचाती है तो ढोलक बजाने वाले अपने जान पहचान वाले ही होते है कुछ लोग जिधर की हवा है उधर चल पड़ते हैं हालांकि ये काम कच्छरे का होता है खूबसूरत होने से कुछ नहीं होता पैसे की पावर काले इंसान को भी गोरा बना देती है जब इंसान खुद कमाने लगता है तब कद्दू में भी पनीर का स्वाध आने लगता है लोगों की सिर्फ डिगरी महंगी है सोच अभी भी दो कौड़ी की है जिस बच्चे को उसके बाप ने थपड नहीं मारा उसे पूरी दुनिया थपड मारती है सच जब तक अपने जूते पहन रहा होता है तब तक जूट आधी दुनिया का सफर कर लेता है नफरत करना उन मूर्ख लोगों का काम है जिनको लगता है कि वो हमेशा के लिए जिन्दा रहेंगे बूरे होने पर एक बात की संतुष्टी जरूर होती है कि हम जवानी में नहीं मर रहे इस दुनिया में शीशा ही एक ऐसा दोस्त है जो कभी नहीं हसेगा अगर आप रो रहे हो तो अगर लोग आपके लक्षियों पर हस नहीं रहे हैं तो इसका मतलब कि आपके लक्षे बहुत छोटे हैं जरूरी नहीं कि अच्छी बातें करने वाला हर इंसान अच्छा ही हो आज कल साजिश रचने वाले भी बहुत मीठा बोलते हैं